हेलो दोस्तों, पेश है मुंशी प्रेमचंद की एक और कहानी जिसका नाम है आखिरी तोहफा। कहानी शुरू करने से पहले आप लोगों से एक विनती है कि अगर आपको कहानी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर करें। साथ ही ऐसी कहानियाँ और सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए सुनते हैं कहानी। सारे शहर में सिर्फ एक ऐसी दुकान थी जहां विलायती रेशमी साड़ी मिल सकती थी और सभी दुकानदारों ने विलायती कपड़े पर कांग्रेस की मोहर लगवाई थी। मगर अमरनाथ की प्रेमिका की फरमाइश थी, उसको पूरा करना जरूरी था। कई दिन तक शहर की दुकानों का चक्कर लगाते रहे, दुगना दाम देने पर तैयार थे, लेकिन कहीं सफल मनोरथ न हुए और उसके तकाजे बराबर बढ़ते जाते थे। होली आ रही थी, आखिर वो होली के दिन कौन सी साड़ी पहनेगी? उसके सामने अपनी मजबूरी को जाहिर करना अमरनाथ के पुरसोचित अभिमान के लिए कठिन था। उसके इशारे से वो आसमान के तारे तोड़ लाने के लिए भी तत्पर हो जाते। आखिर जब कहीं मकसद पूरा न हुआ तो उन्होंने उसी खास दुकान पर जाने का इरादा कर लिया। उन्हें ये मालूम था कि दुकान पर धरना दिया जा रहा है, सुबह से शाम तक स्वयंसेवक तैनात रहते हैं और तमाशाइयों की भी खासी भीड़ रहती है। इसलिए उस दुकान में जाने के लिए एक विशेष प्रकार के नैतिक साहस की ज़रूरत थी और ये साहस अमरनाथ में ज़रूरत से कम था। पढ़े लिखे आदमी थे, राष्ट्रीय भावनाओं से भी अपरिचित न थे, यथाशक्ति स्वदेशी चीज़ें ही इस्तेमाल करते थे, मगर इस मामले में बहुत कट्टर न थे। स्वदेशी मिल जाए तो बेहतर, वरना विदेशी ही सही, इस उसूल के मानने वाले थे। और ख़ासकर जब उसकी फरमाइश थी तब तो कोई बचाव की सूरत ही न थी। अपनी ज़रूरतों को तो वो शायद कुछ दिनों के लिए टाल भी देते, मगर उसकी फरमाइश तो मौत की तरह अटल है, उससे मुक्ति कहाँ। तय कर लिया कि आज साड़ी जरूर लाएंगे। कोई क्यों रोके, किसी को रोकने का क्या अधिकार है। माना स्वदेशी का इस्तेमाल अच्छी बात है, लेकिन किसी को ज़बरदस्ती करने का क्या हक है। अच्छी आज़ादी की लड़ाई है जिसमें व्यक्ति की आज़ादी का इतना बेदर्दी से खून हो। दिल को मजबूत करके वो शाम को दुकान पर पहुंचे। देखा तो पांच वॉलेंटियर पिकेटिंग कर रहे हैं और दुकान के सामने सड़क पर हजारों तमाशाई खड़े हैं। सोचने लगे दुकान में कैसे जाएं। कई बार कलेजा मजबूत किया और चले, मगर बरामदे तक जाते जाते हिम्मत ने जवाब दे दिया। संयोग से एक जान पहचान के पंडित जी मिल गए। उनसे पूछा, क्यों भाई ये धरना कब तक रहेगा, शाम तो हो गई। पंडित जी ने कहा, इन सिरफिरों को सुबह और शाम से क्या मतलब, जब तक दुकान बंद ना हो जाएगी यहाँ से ना टलेंगे।
कहिए, कुछ खरीदने का इरादा है? आप तो रेशमी कपड़ा नहीं खरीदते। अमरनाथ ने व्यवस्था की मुद्रा बनाकर कहा, मैं तो नहीं खरीदता, मगर औरतों की फरमाइश को कैसे टालूं? पंडित जी ने मुस्कुराकर कहा, वाह, इससे ज़्यादा आसान तो कोई बात नहीं। औरतों को भी चकमा नहीं दे सकते। सौ हीले, हजार बहाने हैं। अमरनाथ, आप ही कोई हीला सोचिए। पंडित जी, सोचना क्या है, यहाँ रात दिन यही तो क्या करते हैं। सौ पचास हीले हमेशा जेबों में पड़े रहते हैं। औरत ने कहा, हार बनवा दो। कहा, आज ही ले लो। दो चार रोज के बाद कहा, सुनार माल लेकर चंपत हो गया। ये तो रोज का धंधा है। भाई, औरतों का काम फरमाइश करना है, मर्दों का काम उसे खूबसूरती से टालना है। अमरनाथ, आप तो इस कला के पंडित मालूम होते हैं। पंडित जी, क्या करें भाई, आबरू तो बचानी ही पड़ती है। सूखा जवाब दें तो शर्मिंदगी अलग हो, बिगड़े वो अलग। समझे हमारी परवाह ही नहीं करते। आबरू का मामला है। आप एक काम कीजिए, ये तो आपने कहा ही होगा कि आजकल पिकेटिंग है। अमरनाथ, हाँ ये तो बहाना कर चुका हूँ भाई, मगर वो सुनती ही नहीं। कहती है, क्या बिलायती कपड़े दुनिया से उठ गए, मुझसे चले हैं उड़ने। पंडित जी, तो मालूम होता है कोई धुन की पक्की औरत है। अच्छा तो मैं एक तरकीब बताऊं, एक खाली कार्ड का बक्स ले लो, उसमें पुराने कपड़े जलाकर भर लो। जाकर कह देना मैं कपड़े लिए आता था, वॉलेंटरियों ने छीन कर कपड़े जला दिए। क्यों, कैसी रहेगी? अमरनाथ, कुछ जंचती नहीं, अजी बीस ऐतराज करेंगी, कहीं पर्दाफाश हो जाए तो मुफ्त की शर्मिंदगी उठानी पड़े। पंडित जी, तो मालूम हो गया आप बोदे आदमी हैं, और हैं भी आप कुछ ऐसे ही। यहाँ तो कुछ इस शान से हीले करते हैं कि सच्चाई की भी उसके आगे धूल हो जाए। जिंदगी यही बहाने करते गुजरी और कभी पकड़े ना गए। एक तरकीब और है, इसी नमूने का देशी माल ले आइए और कह दीजिए कि बिलायती है। अमरनाथ, देशी और बिलायती की पहचान उन्हें मुझसे और आपसे कहीं ज़्यादा है। बिलायती पर तो जल्द बिलायती का यकीन आएगा नहीं, देसी की तो बात ही क्या है। एक खद्दरपोश महाशय पास ही खड़े ये बातचीत सुन रहे थे। बोल उठे, ऐ साहब, सीधी सी तो बात है, जाकर साफ कह दीजिए कि मैं विदेशी कपड़े ना लाऊंगा। अगर जिद करे तो दिन भर खाना ना खाइए, आप ही सीधे रास्ते पर आ जाएगी। अमरनाथ ने उनकी तरफ कुछ ऐसी निगाहों से देखा जो कह रही थीं, आप इस कूचे को नहीं जानते, और बोले, ये आप ही कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता। खद्दर पोश, कर तो आप भी सकते हैं, लेकिन करना नहीं चाहते। यहाँ तो उन लोगों में से हैं कि अगर विदेशी दुआ से भी मुक्ति मिलती हो तो उसे ठुकरा दें।
अमरनाथ, तो शायद आप घर में पिकेटिंग करते होंगे। खद्दर पोश, पहले घर में करके तब बाहर करते हैं भाई साहब। खद्दर पोश साहब चले गए तो पंडित जी बोले, ये महाशय तो तीस मारखा से भी तेज निकले। अच्छा तो एक काम कीजिए, इस दुकान के पिछवाड़े एक दूसरा दरवाज़ा है, जरा अंधेरा हो जाए तो उधर चले जाइएगा, दाएं बाएं किसी की तरफ न देखिएगा। अमरनाथ ने पंडित जी को धन्यवाद दिया और जब अंधेरा हो गया तो दुकान के पिछवाड़े की तरफ जा पहुँचे। डर रहे थे कहीं यहाँ भी घेरा न पड़ा हो, लेकिन मैदान खाली था। लपक कर अंदर गए, एक ऊंचे दामों की साड़ी खरीदी और बाहर निकले तो एक देवी जी केसरिया साड़ी पहने सामने खड़ी थीं। उनको देखकर इनकी रूह फना हो गई। दरवाजे से बाहर पांव रखने की हिम्मत न हुई। एक तरफ देखकर तेजी से निकल पड़े और कोई सौ कदम भागते हुए चले गए। कर्म का लिखा, सामने से एक बुढ़िया लाठी टेकती चली आ रही थी। आप उससे भिड़ गए। बुढ़िया गिर पड़ी और लगी कोसने, अरे अभागे, ये जवानी बहुत दिन न रहेगी, आंखों में चर्बी छा गई है, धक्के देता चलता है। अमरनाथ उसकी खुशामद करने लगे, माफ़ करो, मुझे रात को कुछ कम दिखाई पड़ता है, ऐनक घर भूल आया। बुढ़िया का मिजाज ठंडा हुआ, आगे बढ़ी और आप भी चले। एकाएक कानों में आवाज़ आई, बाबू साहब जरा ठहरिएगा। और वही केसरिया कपड़ों वाली देवी जी आती हुई दिखाई दी। अमरनाथ के पांव बंध गए। इस तरह कलेजा मजबूत करके खड़े हो गए जैसे कोई स्कूली लड़का मास्टर की बेंत के सामने खड़ा होता है। देवी जी ने पास आकर कहा, आप तो ऐसे भागे कि मैं जैसे आपको काट खाऊंगी। आप जब पढ़े लिखे आदमी होकर अपना धर्म नहीं समझते तो दुख होता है। देश की क्या हालत है, लोगों को खद्दर नहीं मिलता, आप रेशमी साड़ियाँ खरीद रहे हैं। अमरनाथ ने लज्जित होकर कहा, मैं सच कहता हूँ देवी जी, मैंने अपने लिए नहीं खरीदी, एक साहब की फरमाइश थी। देवी जी ने झोली से एक चूड़ी निकालकर उनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ऐसे हीले रोज ही सुना करती हूँ, या तो आप उसे वापस कर दीजिए या लाइए हाथ में चूड़ी पहना दूँ। अमरनाथ, शौक से पहना दीजिए, मैं उसे बड़े गर्व से पहनूंगा। चूड़ी उस बलिदान का चिन्ह है जो देवियों के जीवन की विशेषता है। चूड़ियाँ उन देवियों के हाथ में थीं जिनके नाम सुनकर आज भी हम आदर से सिर झुकाते हैं। मैं तो इसे शर्म की बात नहीं समझता। अगर आप कोई और चीज़ पहनाना चाहें तो वो भी शौक से पहना दीजिए। नारी पूजा की वस्तु है, अपेक्षा की नहीं। अगर स्त्री जो कौम को पैदा करती है चूड़ी पहनना अपने लिए गौरव की बात समझती है, तो मर्दों के लिए चूड़ी पहनना क्यों शर्म की बात हो?
देवी जी को उनकी इस निर्लजता पर आश्चर्य हुआ, मगर वो इतनी आसानी से अमरनाथ को छोड़ने वाली न थीं। बोली, आप बातों के शेर मालूम होते हैं। अगर आप हृदय से स्त्री की पूजा करते हैं, स्त्री को पूजा की वस्तु मानते हैं, तो मेरी ये विनती क्यों नहीं मान जाते? अमरनाथ, इसलिए कि ये साड़ी भी एक स्त्री की फरमाइश है। देवी, अच्छा चलिए, मैं आपके साथ चलूँगी। जरा देखूं आपकी देवी जी किस स्वभाव की स्त्री हैं। अमरनाथ का दिल बैठ गया। बेचारा अभी तक बिन ब्याया था, इसलिए नहीं कि उसकी शादी न होती थी, बल्कि इसलिए कि शादी को वो एक आजीवन कारावास समझता था। मगर वो आदमी रसिक स्वभाव के थे। शादी से अलग रहकर भी शादी के मज़ों से अपरिचित न थे। किसी ऐसे प्राणी की ज़रूरत उनके लिए अनिवार्य थी जिस पर वो अपने प्रेम को समर्पित कर सकें, जिसकी तरावट से वो अपनी सूखी सूखी ज़िंदगी को तरोताज़ा कर सकें, जिनके प्रेम की छाया में वो जरा देर के लिए ठंडक पा सकें, जिसके दिल में वो अपनी उमड़ी हुई जवानी की भावनाओं को बिखेर कर उनका उगना देख सकें। उनकी नज़र ने मालती को चुना था, जिसकी पूरे शहर में धूम थी। इधर डेढ़ दो साल से वो इसी खलिहान के दाने चुगा करते थे। देवी जी के आग्रह ने उन्हें थोड़ी देर के लिए उलझन में डाल दिया था। ऐसी शर्मिंदगी उन्हें ज़िंदगी में कभी न हुई थी। बोले, आज तो वो एक न्योते में गई हैं, घर में न होंगी। देवी जी ने अविश्वास से कहा, तो मैं समझी ये आपका कसूर है, आपकी देवी जी का नहीं। अमरनाथ ने लज्जित होकर कहा, मैं आपसे सच कहता हूँ, आज वो घर पर नहीं है। देवी ने कहा, कल आ जाएंगी? अमरनाथ बोले, हाँ कल आ जाएंगी। देवी, तो आप ये साड़ी मुझे दे दीजिए और कल यहीं आ जाइएगा, मैं आपके साथ चलूँगी, मेरे साथ दो चार बहनें भी होंगी। अमरनाथ ने बिना किसी आपत्ति के वो साड़ी देवी जी को दे दी और बोले, बहुत अच्छा, मैं कल आ जाऊंगा, मगर क्या आपको मुझ पर विश्वास नहीं जो साड़ी की जमानत जरूरी है? देवी जी ने मुस्कुराकर कहा, सच्ची बात तो यही है कि मुझे आप पर विश्वास नहीं है। अमरनाथ ने स्वाभिमान पूर्वक कहा, अच्छी बात है, आप इसे ले जाएं। देवी ने क्षण भर बाद कहा, शायद आपको बुरा लग रहा हो कि कहीं साड़ी गुम ना हो जाए, इसे आप लेते जाइए, मगर कल आइएगा ज़रूर। अमरनाथ स्वाभिमान के मारे बगैर कुछ कहे घर की तरफ चल दिए। देवी जी लेते जाइए लेते जाइए करती रह गईं। अमरनाथ घर न जाकर एक खद्दर की दुकान पर गए और दो सूटों का खद्दर खरीदा। फिर अपनी दर्जी के पास जाकर बोले, मियाँ खलीफा, इसे रातों रात तैयार करा दो, मुंह मांगी सिलाई दूंगा। दर्जी ने कहा, बाबू साहब, आजकल तो होली की भीड़ है, होली से पहले तैयार न हो सकेंगे। अमरनाथ ने आग्रह करते हुए कहा, मैं मुंह मांगी सिलाई दूंगा, मगर कल दोपहर तक मिल जाए। मुझे कल एक जगह जाना है। अगर दोपहर तक ना मिले तो फिर मेरे किस काम के होंगे? दर्जी ने आधी सिलाई पेशगी ले ली और आधी कल लेने को तैयार करके वादा कर लिया। अमरनाथ यहाँ से आश्वस्त होकर मालती की तरफ चले। कदम आगे बढ़ते थे, लेकिन दिल पीछे रहा जाता था। काश वो उनकी इतनी विनती स्वीकार कर ले कि कल दो घंटे के लिए उनके वीरान घर को रोशन कर दे। लेकिन यकीनन वो उन्हें खाली हाथ देकर मुंह फेर लेगी, सीधे मुंह बात नहीं करेगी। आने का जिक्र ही क्या। अगर नहीं आई तो क्या कल जाकर देवी जी से अपनी सारी शर्मनाक कहानी बयान कर दूं? उस भोले चेहरे की निस्वार्थ उमंग उनके दिल में एक हलचल पैदा कर रही थी। उन आंखों में कितनी गंभीरता थी, कितनी सच्ची सहानुभूति, कितनी पवित्रता। उसके सीधे साधे शब्दों में कर्म की ऐसी प्रेरणा थी कि अमरनाथ को अपने इंद्रिय परायण जीवन पर शर्म आ रही थी। अब तक कांच के टुकड़े को हीरा समझकर सीने से लगाए हुए थे। आज उन्हें मालूम हुआ हीरा किसे कहते हैं। उसके सामने वो टुकड़ा तुच्छ मालूम हो रहा था। मालती की वो जादू भरी चितवन, उसकी वो मीठी अदाएं, उसकी शोखियां और नखरे सब जैसे मुलम्मा उड़ जाने के बाद अपनी असली सूरत में नजर आ रहे थे और अमरनाथ के दिल में नफरत पैदा कर रहे थे। वो मालती की तरफ जा रहे थे, उसके दर्शन के लिए नहीं, बल्कि उसके हाथों से अपना दिल छीन लेने के लिए। प्रेम का भिखारी आज अपने भीतर एक विचित्र अनिच्छा का अनुभव कर रहा था। उसे आश्चर्य हो रहा था कि अब तक वो इतना बेखबर था। वो तिलिस्म जो मालती ने बरसों के नाज नखरे हाव भाव से बांधा था, आज किसी छू मंतर से तार तार हो गया था। मालती ने उन्हें खाली हाथ देकर त्योरियां चढ़ाते हुए कहा, साड़ी लाए या नहीं? अमरनाथ ने उदासीनता के ढंग से जवाब दिया, नहीं। मालती ने आश्चर्य से उनकी तरफ देखा, नहीं? वो उनके मुख से ये शब्द सुनने की आदी न थी। यहाँ उसने संपूर्ण समर्पण पाया था। उसका इशारा अमरनाथ के लिए भाग्य लिपि के समान था। बोली, क्यों? अमरनाथ, क्यों नहीं, बस नहीं लाए। मालती, बाजार में मिली ना होगी, तुम्हें क्यों मिलने लगी, और वो भी मेरे लिए? अमरनाथ, नहीं साहब, मिली मगर लाया नहीं। मालती, आखिर कोई वजह? रूपी मुझसे ले जाते। अमरनाथ, तुम खामखा जलाती हो, तुम्हारे लिए जान देने को मैं हाजिर रहता हूँ। मालती, तो शायद तुम्हें रुपये जान से भी ज़्यादा प्यारे हों। अमरनाथ, तुम मुझे बैठने दोगी या नहीं?
अगर मेरी सूरत से नफरत हो तो चला जाऊं। मालती, तुम्हें आज क्या हो गया है? तुम तो इतने तेज मिजाज के ना थे। अमरनाथ, तुम बातें ही ऐसी कर रही हो। मालती, तो आखिर मेरी चीज़ क्यों नहीं लाए? अमरनाथ ने उसकी तरफ बड़े वीर भाव के साथ देखकर कहा, दुकान पर गया, जिल्लत उठाई और साड़ी लेकर चला तो एक औरत ने छीन ली। मैंने कहा मेरी बीबी की फरमाइश है, तो बोली मैं उन्हीं को दूंगी, कल तुम्हारे घर आऊंगी। मालती ने शरारत भरी नज़रों से देखते हुए कहा, तो ये कहिए, आप दिल हथेली पर लिए फिर रहे थे, एक औरत को देखा और उसके कदमों पर चढ़ा दिया। अमरनाथ, वो उन औरतों में से नहीं जो दिलों की घात में रहती हैं। मालती, तो कोई देवी होगी। अमरनाथ, हाँ मैं तो उसे देवी ही समझता हूँ। मालती, तो आप उस देवी की पूजा कीजिए। अमरनाथ, मुझ जैसे आवारा नौजवान के लिए उस मंदिर के दरवाजे बंद हैं। मालती, बहुत तो सुंदर होगी। अमरनाथ, न सुंदर है, न रूप वाली, न ऐसी अदाएं, न मधुर भाषणी, न तनबंगी, बिल्कुल एक मामूली मासूम लड़की है। लेकिन जब मेरे हाथ से उसने साड़ी छीन ली तो मैं क्या कर सकता हूँ? मेरी गैरत ने तो गवारा न किया कि उसके हाथ से दोबारा साड़ी छीन लूँ। तुम ही इंसाफ करो, वो दिल में क्या कहती। मालती, तो तुम्हें इसकी ज़्यादा परवाह है कि वो अपने दिल में क्या कहेगी? मैं क्या कहूँगी, इसकी ज़रा भी परवाह न थी। मेरे हाथ से कोई मर्द मेरी कोई चीज़ छीन ले तो देखूं, चाहे वो दूसरा कामदेव ही क्यों ना हो। अमरनाथ, अब इसे चाहे मेरी कायरता समझो, चाहे हिम्मत की कमी, चाहे शराफत, मैं उसके हाथ से ना छीन सका। मालती, तो कल वो साड़ी लेकर आएगी? बताओ। अमरनाथ, जरूर आएगी। मालती, तो जाकर मुंह धो आओ। तुम इतने नादान हो ये मुझे मालूम न था। साड़ी देकर चले आए, अब कल वो आपको देने आएगी। कुछ भंग तो नहीं खा गए? अमरनाथ, खैर इसका इम्तिहान कल ही हो जाएगा, अभी से क्यों बदगुमानी करती हो? तुम शाम को जरा देर के लिए मेरे घर पर चली चलना। मालती, जिससे आप कहें कि ये मेरी बीबी है। अमरनाथ, मुझे क्या खबर थी कि वो मेरे घर आने के लिए तैयार हो जाएगी, नहीं तो कोई और बहाना कर देता। मालती, तो आपकी साड़ी आपको मुबारक हो, मैं नहीं जाती। अमरनाथ, मैं तो रोज़ तुम्हारे घर आता हूँ, तुम एक दिन के लिए भी नहीं चल सकती। मालती ने निष्ठुरता से कहा, अगर मौका आ जाए तो तुम अपने को मेरा शौहर कहलाना पसंद करोगे? दिल पर हाथ रखकर कहना।
अमरनाथ दिल में कट गए। बात बनाते हुए बोले, मालती, तुम मेरे साथ अन्याय कर रही हो। बुरा न मानना, मेरे व तुम्हारे बीच प्यार और मोहब्बत दिखलाने के बावजूद एक दूरी का पर्दा पड़ा था। हम दोनों एक दूसरे की हालत को समझते थे और इस पर्दे को हटाने की कोशिश न करते थे। ये पर्दा हमारे संबंधों की अनिवार्य शर्त था। हमारे बीच एक व्यापारिक समझौता सा हो गया था। हम दोनों उसकी गहराई में जाते हुए डरते थे। नहीं, बल्कि मैं डरता था और तुम जानबूझकर न जाना चाहती थी। अगर मुझे विश्वास हो जाता कि तुम्हें जीवन सहचरी बनाकर मैं वो सब कुछ पा जाऊंगा जिसका मैं अपने को अधिकारी समझता हूँ, तो मैं अब तक कभी का तुमसे इसकी याचना कर चुका होता। लेकिन तुमने कभी मेरे दिल में ये विश्वास पैदा करने की परवाह ही ना की। मेरे बारे में तुम्हें ये शक है, मैं नहीं कह सकता। तुम्हें ये शक करने का मैंने कोई मौका नहीं दिया और मैं कह सकता हूँ कि मैं उससे कहीं बेहतर शौहर बन सकता हूँ जितनी तुम बीवी बन सकती हो। मेरे लिए सिर्फ एतवार की ज़रूरत है और तुम्हारे लिए ज़्यादा बजनी और ज़्यादा भौतिक चीज़ों की। मेरी स्थायी आमदनी पाँच सौ रुपये से ज़्यादा नहीं, तुमको इतने में संतोष न होगा। मेरे लिए सिर्फ इतना इत्मीनान है कि तुम मेरी और सिर्फ मेरी हो। बोलो, मंजूर है? मालती को अमरनाथ पर रहम आ गया। उसकी बातों में जो सच्चाई भरी हुई थी उससे वो इनकार न कर सकी। उसे ये भी यकीन हो गया कि अमरनाथ की वफा के पैर डगमगाएंगे नहीं। उसे अपने ऊपर इतना भरोसा था कि वो उसे रस्सी से मजबूत जकड़ सकती है, लेकिन खुद जकड़े जाने पर वो अपने को तैयार न कर सकी। उसकी ज़िंदगी मोहब्बत की बाजीगरी में, प्रेम के प्रदर्शन में गुजरी थी। वो कभी इस कभी उस शाख में चहकती फिरती थी और बेकैद आज़ाद बेबंद रहना चाहती थी। क्या वो चिड़िया पिंजरे में बंद रह सकती है जिसकी जबान तरह तरह के मज़ों की आदी हो गई हो? क्या वो सूखी रोटी से तृप्त हो सकती है? इस अनुभूति ने उसे पिघला दिया। बोली, आज तुम बड़ा ज्ञान बांट रहे हो। अमरनाथ, मैंने तो केवल यथार्थ कहा है। मालती, अच्छा मैं कल चलूँगी, मगर एक घंटे से ज़्यादा ना रुकूंगी। अमरनाथ ने दिल में उसे शुक्रिया कहा। बोला, मैं तुम्हारा बहुत कृतज्ञ हूँ मालती, अब मेरी आबरू बच जाएगी, नहीं तो मेरे लिए घर से निकलना मुश्किल हो जाता। अब देखना यह है कि तुम अपना पार्ट कितनी खूबसूरती से अदा करती हो। मालती बोली, उसकी तरफ से तुम इत्मीनान रखो, ब्याह नहीं किया मगर बारातें देखी हैं। मगर मैं डरती हूँ कहीं तुम मुझसे दगा न कर रहे हो, मर्दों का क्या एतबार। अमरनाथ ने निश्चल भाव से कहा, नहीं मालती, तुम्हारा संदेह निराधार है। अगर ये जंजीर पैरों में डालने की इच्छा होती तो कभी का डाल चुका होता। अगले दिन कपड़े पहने और मालती को बुलाने चले। वहाँ बहुत देर हो गई। उसने ऐसा बनाव श्रृंगार किया कि जैसे आज बहुत बड़ा मोर्चा जीतना है। अमरनाथ ने कहा, वो ऐसी सुंदरी नहीं है जो तुम इतनी तैयारियां कर रही हो।
मालती ने बालों में कंघी करते हुए कहा, तुम इन बातों को नहीं समझ सकते, चुपचाप बैठे रहो। अमरनाथ, लेकिन देर हो रही है। मालती, कोई बात नहीं। भय की उस सहज आशंक ने जो स्त्रियों की विशेषता है, मालती को और भी अधिक सतर्क कर दिया था। अब तक उसने कभी अमरनाथ की ओर विशेष रूप से कोई कृपा न की थी। वो उससे काफ़ी उदासीनता का बर्ताव करती थी, लेकिन कल अमरनाथ की भंगिमा से उसे एक संकट की सूचना मिल चुकी थी और वो उस संकट पर अपनी पूरी शक्ति से मुकाबला करना चाहती थी। शत्रु को तुच्छ और अपदार्थ समझना स्त्रियों के लिए कठिन है। आज अमरनाथ को अपने हाथ से निकलते देख वो अपनी पकड़ को मजबूत कर रही थी। अगर इस तरह की उसकी चीज़ें एक एक करके निकल गईं तो फिर वो अपनी प्रतिष्ठा कब तक बनाए रख सकेगी? जिस चीज़ पर उसका कब्जा है उसकी तरफ कोई आंख ही क्यों उठाए? राजा भी तो एक एक अंगुल जमीन के पीछे जान देता है। वो इस नए शिकारी को हमेशा के लिए अपने रास्ते से हटा देना चाहती थी, उसके जादू को तोड़ देना चाहती थी। शाम को वो परी जैसी अपनी नौकरानी और नौकर को साथ लेकर अमरनाथ के घर चली। अमरनाथ ने सुबह दस बजे तक मर्दाने घर को जनानेपन का रंग देने में खूब खर्चा किया था। ऐसी तैयारियां कर रखी थीं जैसे कोई अफसर मुआयना करने आने वाला हो। मालती ने घर में पैर रखा तो उसकी सफाई और सजावट देखकर बहुत खुश हुई। जनाने हिस्से में कई कुर्सियां रखी थीं। बोली, अब लाओ अपनी देवी जी को, मगर जल्दी आना वरना मैं चली जाऊंगी। अमरनाथ लपके हुए बिलायती दुकान पर गए। आज भी धरना था, तमाशाइयों की वही भीड़। वहां देवी जी नहीं थी। पीछे की तरफ गए तो देवी जी एक लड़की के साथ उसी भेष में खड़ी थीं। अमरनाथ ने कहा, माफ़ कीजिएगा, आने में देर हो गई, मैं आपको आपके वादे की याद दिलाने आया हूँ। देवी जी ने कहा, मैं तो आपका इंतज़ार कर रही थी। चलो सुमित्रा, जरा इनके घर हो आए। कितनी दूर है? अमरनाथ, बहुत पास है, एक तांगा कर लूँगा। पंद्रह मिनट में अमरनाथ दोनों को लिए घर पहुँचे। मालती ने देवी जी को देखा और देवी जी ने मालती को। एक किसी रईस का महल था आलिशान, दूसरा किसी फकीर की कुटिया थी, छोटी सी तुच्छ। रईस के महल में आडंबर और प्रदर्शन था, फकीर की कुटिया में सादगी और सफाई। मालती ने देखा, भोली लड़की है जिसे किसी तरह सुंदर नहीं कह सकते, पर उसके भोलेपन और सादगी में जो आकर्षण था उससे वो प्रभावित हुए बिना न रह सकी। देवी जी ने भी देखा, एक बनी समरी बेधड़क और घमंडी औरत है जो किसी न किसी वजह से उस घर में अजनबी सी मालूम होती है, जैसे कोई जंगली जानवर पिंजरे में आ गया हो। अमरनाथ सिर झुकाए मुजरिमों की तरह खड़े थे और ईश्वर से प्रार्थना कर रहे थे कि किसी तरह आज पर्दा रह जाए। देवी ने आते ही कहा, बहन, आप भी सिर से पांव तक विदेशी कपड़े पहने हुए हैं।
मालती ने अमरनाथ की तरफ देखकर कहा, मैं विदेशी और देशी के फेर में नहीं पड़ती। जो ये लाकर देते हैं वो पहनती हूँ। लाने वाले ये हैं, मैं थोड़े ही बाजार जाती हूँ। देवी ने शिकायत भरी आंखों से अमरनाथ की तरफ देखकर कहा, आप तो कहते थे ये इनकी फरमाइश है, मगर आप ही का कसूर निकल आया। मालती बोली, मेरे सामने इनसे कुछ मत कहो। तुम बाजार में भी दूसरे मर्दों से बातें कर सकती हो। जब वो बाहर चले जाएं तो जितना चाहे कह सुन लेना, मैं अपने कानों से नहीं सुनना चाहती। देवी जी, मैं कुछ नहीं कहती। मैं कह ही कह सकती हूँ बहन जी, कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं, बस विनती कर सकती हूँ। मालती, तो इसका ये मतलब है कि इन्हें अपने देश की भलाई का जरा भी ख्याल नहीं, उसका ठीका तुमने ले लिया है। पढ़े लिखे आदमी हैं, दस आदमी इज्जत करते हैं, अपना नफ़ा नुकसान समझ सकते हैं। तुम्हारी क्या हिम्मत कि उन्हें उपदेश देने बैठो, या सबसे ज़्यादा अक्लमंद तुम ही हो। देवी जी, आप मेरा मतलब गलत समझ रही हैं बहन जी। मालती, हाँ गलत तो समझूंगी ही, इतनी अक्ल कहाँ से लाऊं कि आपकी बातों का मतलब समझूं। खद्दर की साड़ी पहन ली, झोली लटका ली, एक बिल्ला लगा लिया, बस अब इख्तियार है, जहाँ चाहें आएँ जहाँ चाहें जाएं और जिससे चाहें हंसे बोले। घर में कोई पूछता नहीं तो जेल खाने का भी क्या डर। मैं इसे हुड़दंगापन समझती हूँ जो शरीफों की बहू बेटियों को शोभा नहीं देता। अमरनाथ दिल में कटे जा रहे थे, छिपने के लिए बिल ढूंढ रहे थे। देवी की पेशानी पर जरा बलना था, लेकिन आंखें डबडबा रही थीं। अमन ने मालती से जरा तेज स्वर में कहा, क्यों खामखा किसी का दिल दुखाती हो? ये देवियां अपना ऐश आराम छोड़कर ये काम कर रही हैं, क्या तुम्हें इसकी बिल्कुल खबर नहीं है? मालती, रहने दो, बहुत तारीफ ना करो, जमाने का रंग ही बदला जा रहा है। मैं क्या करूँगी और तुम क्या करोगे? तुम मर्दों ने औरतों को घर में इतनी बुरी तरह कैद किया कि आज भी रस्म रिवाज शर्मो हया को छोड़कर निकल आई हैं और कुछ दिनों में तुम लोगों की हुकूमत का खात्मा हुआ जाता है। बिलायती और विदेशी तो दिखलाने के लिए हैं, असल में ये आज़ादी की ख्वाहिश है जो तुम्हें हासिल है। तुम अगर दो चार शादियां कर सकते हो तो औरत क्यों ना करे? बस सच्ची बात यही है। अगर आंखें हैं तो अब आंखें खोल कर देखो, मुझे वो आज़ादी ना चाहिए। यहाँ तो लाज ढोते हैं और मैं शर्म हया को अपना श्रृंगार समझती हूँ। देवी जी ने अमरनाथ की तरफ फरियाद की आंखों से देखकर कहा, बहन ने तो औरतों को जलील करने की कसम खा ली है। मैं बड़ी बड़ी उम्मीदें लेकर आई थी, मगर शायद यहाँ से नाकाम जाना पड़ेगा।
अमरनाथ ने वो साड़ी उसको देते हुए कहा, नहीं, बिल्कुल नाकाम तो आप नहीं जाएंगी। हाँ, जैसी कामयाबी की आपको उम्मीद थी वो ना होगी। मालती ने डपटते हुए कहा, वो मेरी साड़ी है, तुम उसे नहीं दे सकते। अमरनाथ ने शर्मिंदा होते हुए कहा, अच्छी बात है, ना दूंगा। देवी जी, ऐसी हालत में तो शायद आप मुझे माफ़ कर देंगी। देवी जी चली गईं तो अमरनाथ ने त्योरियां बदल कर कहा, ये तुमने आज मेरे मुंह में कालिख लगा दी। तुम इतनी बदतमीज और बदजबान हो, मुझे मालूम ना था। मालती ने रोषपूर्ण स्वर में कहा, तो अपनी साड़ी उसे दे देती। मैंने ऐसी कच्ची गोलियां नहीं खेली। अब तो बदतमीज भी हूँ, बदजबान भी। उस दिन इन बुराइयों में से एक भी न थी जब मेरी जूतियां सीधी करते थे। इस छोकरी ने मोहिनी डाल दी, जैसे फरिश्ते वैसी रूह। आपको मुबारक हो। ये कहती हुई मालती बाहर निकली। उसने समझा था जबान चलाकर और ताकत से वो उस लड़की को उखाड़ फेंकेगी, लेकिन जब मालूम हुआ कि अमरनाथ आसानी से काबू में आने वाला नहीं है तो उसने फटकार लगाई। इन दामों अगर अमरनाथ मिल सकता तो बुरा न था, उससे ज़्यादा कीमत वो उसके लिए न दे सकती थी। अमरनाथ उसके साथ दरवाजे तक आए। जब वो तांगे पर बैठी तो विनती करते हुए बोले, ये साड़ी दे दो ना मालती, मैं तुम्हें कल इससे अच्छी साड़ी ला दूंगा। मगर मालती ने रूखेपन से कहा, ये साड़ी तो अब लाख रुपये पर भी नहीं दे सकती। अमरनाथ ने त्योरियां बदल कर जवाब दिया, अच्छी बात है, ले जाओ, मगर समझ लो ये मेरा आखिरी तोहफा है। मालती ने होंठ चढ़ाकर कहा, इसकी परवाह नहीं, तुम्हारे बगैर मैं मर नहीं जाऊंगी, इसका तुम्हें भी यकीन है। तो दोस्तों, अभी आप जो कहानी सुन रहे थे ये मुंशी प्रेमचंद की बहुत ही अच्छी कहानी थी जिसका नाम था आखिरी तोहफा। कहानी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। कहानी को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली किसी नई कहानी के साथ।